जै माता दि मित्रो मेरा नाम पंडीत प्रकाज उसी स्वागत है मेरे YouTube, Facebook, Channel, Astro आज में मित्रो आज हम चर्चा करें तुला राशी के मार्च के मंथली राशी फलकी तुला राशी कैसी रहेगी धन की स्वास्त की परिवार की इस्तती इसके बारे में चर्चा करेंगे और तुलाराशी का मार्ज के महिने में जबरदस लक्ष्मी नाराएंड योग बन रहा है और बड़ा फाइदा तुलाराशी को दे सकता है इसके बारे में भी चर्चा करेंगे सबसे पहले मार्च के मेने की मंथली कुंडली के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं, यही लक्षमी नारायन योग बना रहे हैं, तो कही न कही परिवार के लिए धन के लिए यह जो मार्च का महीना है, बहुत अच्छा रहेगा इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, और सूर्य बुद्ध और शनी जो आपके पंचम भाउं में बैठें ये थोड़े नेगेटिव है इसका क्या बुरा असर रहेगा इसके बारे में चर्चा करेंगे गुरू आपके सप्तम भाउं में विराजमान है और राहू आपके छटे भाउं में विराजमान है तो इसका इस पूरी क भाउं में बन रही है यानि पूरा मार्च का महीना हैल्थ के लिए बड़ा परिवर्तन लेके आने वाला यानि मार्च के महिने में तुला राशी वाले क्योंकि मंगल चंद्र और शुक्र दो गरे सोंदर्य के हैं एक गरे आत्म विस्वास का है तीनों की यूती मार्च में बन रही है तो कहीं ना कहीं आप अपने लुक में बड़ा चेंज करने वाले यानि कुछ लोग दाड़ी जिन्नोंने बड़ाई है वो कटाने वाले कुछ क्लर कराने वाले कुछ ना कुछ आप लुक के अंदर बड़ा महत्वपूर्ण मार्च में लेंगे साती साथ कुछ लोग तुला राशी वाले योगा जिम करने वाले अपने हेल्थ को ठीक करने वाले अपने मोटापे पर कंट्रोल करने वाले खान पीन डाइट में यहां पर लक्षमी नारायेंड योग बन रहा है यानी मार्च के महीने में टीन बड़े गेन है पहला मार्च के महीने के अंदर प्रॉप्टी कोई आपको लाब होग या प्रॉपर्टी खरीजने में आपको लाब होगा बेचने में आपको लाब होगा रेंटिंग बिछाने में कराने में आपको लाब होगा यानि प्रॉपर्टी आपको कुछ लाब दे रही है दूसरा देखा जाए तो share या investment से आपको बड़ा लाब होगा तीसरा कोई व्यक्ति से आपको extra income के योग भी नजर आ रहे यानि आपकी part time कुछ income भी मार्च में होने वाली है और खास कर देखा जाए तो 6 मार्च से लेकर और 25 मार्था धन में जबरदत विरिद्धी double income के आपके योग नजर आ रहे यानि मार्च का महिना तुला राशी के finance के लिए health के लिए बड़ा important है आप बात कर लेते हैं परिवार भाव की तो परिवार भाव में रोचक नाम का मंगल का एक राजयोग बन रहा है यानि वार्च में family में जितने भी तुला राशी के सदसे उनमें सर्क किसी सदसे का कोई ना कोई मांगली काम होने वाला है यानि कि या तो करियर में कोई good news मिलेगी नई जौब लग जाएगी आपके family member की या शादी संतान से समंदित कोई रुकावा काम बनता हुआ आपके भाई बैन आपके बेटा बेटी का होता हुआ नजर आएगा साती सात घर के अंदर क्योंकि मंगल शुकर की यूती बनी है रोचक योग बना है तो मार्ज के मेने में या तो वाहन खरीदने के योग नजर आ रहा है वाहन बुक कराने के योग नजर आ रहा है ऐसा योग नजर आ रहा है साथी साथ परिवार के साथ में किसी शादी विवा, किसी पार्टी फ़ंक्षन में जाने के भी योग नजर आ रहे है são कुल मिलाके मार्ज का महिना परिवार भाव के लिए लाव कारी है अब बात कर लेते हैं संतान भाव की तो संतान भाव में तुलाराशी वालों का अगर देखा जाए तो पंचम भाव में सूर्य बुद्ध और शनी तीनों गरे बैठे हैं यानि सूर्य शनी की यूती बहुत खराब होती है लेकिन बुद्ध वहां पर बीच में आने से थोड़ा बहुत उसमें रहात आएगी सबसे पहले हम तुलाराशी वाले उनकी बात कर लेते हैं जिनकी छोटी संतान है तो कहीं ना कहीं मार्ज के मैने में जो छोटी संतान है उनकी एकागर चित्ता में आपको क लेकि यांई चोटी संतान के लिए मार्ज का मेना बहुत अच्छा नहीं है आप बात कर लेते हैं बड़ी संतान का तो बड़ी संतान के लिए यानि 18 प्लस बड़ी संतान के लिए जिनकी उमर 18 से बड़ी है तो उनके लिए पहला चीज सूर्य बुदर्षनी की यूति से वहां ध्यान को ध्यान से समाल कर आपको चलाना है नहीं तो वहां से एक्सिडेंट वहां से चलान के बड़ी संतान के योग नजरा रहें बड़ी संतान का कोई जूट पकड़ा जा सकता है जिस वज़े से उसको डाट आपके द्वारा पढ़ सकती है तीसरा करियर में टेंशन रहेगी और खास कर एक तारिक से लेकर और 20 मार तक बड़ी संतान मे या तो वाद विवाद रहेगा तुलराशी वाले स्टूडेंट का या माता-पिता की हेल्थ का इशू आपको मार्च में सुनाई देगा दूसरा आपके साथ में कोई चोरी कोई ठगी हो सकती है या ओनलाइन आपके पैसे उड़ सकते है या कोई व्यक्ति आपके बैंक में सेंद लगा सकता है या आपका मोबाइल या आपका कोई कीमती समान चोरी हो सकता है तो दूसरा आपका नुकसान ये लिखा है तीसरा मित्रों से सगे मित्रों से आपके वाद विवाद होंगा तो तीनों ही बूरे फल मार्च में student के बन रहे हैं अब बात कर लेते हैं तुला राशी वाले उनकी जो नौकरी करते हैं जॉब करते हैं तो भई यहां पर हंस योग बन रहा है हंस योग पूरे मार्च में active है तो आपको एक अच्छा और एक बुरा दोनों प्रकार के फल तुला राची को मिल रहे हैं पहले मैं अच्छे फल के बारे में बात कर लूँ तो अच्छा फल यह होगा ओफिस के अंदर आपको पद लाब हो सकता है आपको बड़ा पद दिया जा सकता है आपकी इमानदारी की तारीफ होगी आपके लिए तालिया बजेगी यानि कि ये तो आपके लिए बेस्ट रिजल्ट है यानि पद या कज़क आपको लाब होगा आपको मन पसंद प्रोजेक्ट मार्च में मिलेगा बुरा क्या है कि सब कुछ मनपसंद project मिलने के बाउजूद भी पदलाब होने के बाउजूद भी आपकी performance आपकी मैनद भी बहुत होगी लेकिन आपकी performance डाउन रहेगी, ना के बराबर रहेगी, sales होने में, target अचीव होने में, बड़ी कठनाई रहने वाली है मार्च के महिने में, यानि कुछ अच्छा भी है, कुछ बुरा भी है, अब बात कर लेते हैं तुला राची वालों के दामपत्य जीवन की, सबसे पहले love कपल, प्रेमी, प्रेमी का के बारे में बात कर लेते हैं, तो जो आपका partner है, वो बे फालतू का आप पे शक करने वाला है, मार्च के मेने में आपका mobile देखने वाला है, आपकी inquiry आपके मित्रों से करने वाला है, कहां जाती, कहां रहता है, कहां जाता है, इसके बारे में तै पार्टनर के साथ में आपकी मार्च के मेने में नदी पाहडू की यतर रहेगी लेकिन पार्टनर मार्च के मेने में थोड़ा डाउट फुल आप पे रहेगा तो कुल मिलाक के दांपत जो प्रेमी प्रेमी का की लव-लाइफ है वो नौर्मल सी नजर आ रही है पती-पतनी के बारे में बात करें तो जो आपका पार्टनर है वो मार्च में पूजा पार्ट किसी धरम करम किसी मंत्र साथना में इंगेज रहने वाला है कोई साथना करने वाला है कोई पूजा पार्ट करने वाला है ऐसा योग नजर आ रहा है या मार्च के मेने में पार्टनर की यातरा या पार्टनर और आपकी यात्रा नदी पहाडों की होगी और दो तीन तीर्थ यात्रा की होगी यानि कुल मिला के मार्ज का महिना बड़ा धार्मिक महिना रहेगा धार्मिक नगरी तीर्थ नगरियों के आप दर्शन करते वे नजर आएंगे और पार्टनर की वज़े से दामपत्य जीवन आपका अच्छा है अब हम बात कर लेते हैं तुला राशी वाले उनकी जो व्यापार करते हैं जो अपना ही काम करते हैं तो बही मार्च के मैंने में आपका लक्ष्मी नारायन योग बन रहा है यानि चतूर्द भाव में मंगल और शुक्र जो बैटें जो स मैने में या बन सकते हैं पहला अच्छी सेल आपको मार्च में देखने को मिलेगी दूसरा देखा जाए तो कुछ ना कुछ आप रेनुवेशन कराने वाले नई फ्रेंचाइजी खुलने वाले या नया प्रोडक्ट आप लॉंच करने वाले मार्च के मैंने में तीसरा काम क वस्तुएं या मशीनों की आप खरीदारी भी मार्च में करने वाले तो मार्च का महीना काम के लिए आसे बड़ा इंपोर्टेंट है इंपोर्टेंट आप निर्ने लेंगे और वो निर्ने सही साबित होते वे भी नजर आ रहे हैं और शुकर और मंगल की यूती के कारण आप अपने काम के बड़ी मार्केटिंग कराने वाले हैं उससे भी आपको लाब नजर आएगा तो खुल मिलाके व्यापारियों को मार्च का महीना बड़ा निर्नायक सीद होगा उनको कुछ ऐसे निर्ने लेने पढ़ेंगे ना चाहते वे भी निर्ने लेने पढ़ेंगे जो आ